Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज जो मैं रिक्वायरमेंट की डिटेल्स आपके लिए लेकर आया हूं, अदरवाइज इसका जो फॉर्म कैसे फिल करना है दोनों इस वीडियो में प्रोसेस बताने जा रहा हूं। आप सबको पता है अभी South East Central Railway Bilaspur division से अप्रेंटिसशिप की वैकेंसीज आउट की गई है। तो जितने भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा। आपकी हर यहाँ पे जो डिस्कस है वो मैं यहाँ पे करने आ रहा हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और एक बात गाइस, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार पे आप विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को इसी तरह गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट पाने के लिए, और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा उसकी नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो गाइस, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, आप देख सकते हैं South East Central Railway Bilaspur division से जो आउट की गई, यानी जब आपकी सिलेक्शन होगी और आपकी पोस्टिंग भी तो यहाँ पे बिलासपुर डिवीजन में ही होने वाली है। इसका Online form आप 30 अगस्त तक फिल कर सकते हैं, जो कि ऑनलाइन मोड आपको अप्रेंटिसशिप पोर्टल से ही फिल करना पड़ेगा। सबसे पहले अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, फिर इस्टेब्लिशमेंट सर्च करके आपको वहाँ पे फॉर्म को फिल करना है। कैसे करना है मैं जस्ट आपको आगे बताने जा रहा हूँ। इससे पहले एक बार वैकेंसीज टेबल पे नज़र डाल लेते हैं। चलिए ट्रेड की मैं बात करूँ, सबसे पहले कोपा के लिए तो 90 वैकेंसीज है, स्टेनोग्राफर इंग्लिश और हिंदी के लिए 25-25 है, फिटर के लिए यहाँ पर 80 है और इलेक्ट्रिशियन के लिए 50 है। फिर आपका वायरमैन आता है, इसके लिए भी 50 है। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए 6 वैकेंसीज है, आरएसी मैकेनिक के लिए इसमें भी 6 है, वेल्डर के लिए 40 है, प्लम्बर के लिए 10 है और मेसन के लिए भी 10 है, पेंटर के लिए इसमें 5 वैकेंसीज है, कारपेंटर के लिए 10 है, फिर आपका मशीनिस्ट के लिए 5 है और टर्नर के लिए यहाँ पर 10 रखा गया है और सीट मेटल वर्कर के लिए भी 10 है। टोटल वैकेंसीज की मैं बात करूँ तो 432 यानी 432 पदों पर वैकेंसी जो है ये आउट की गई है। जहां पर यहां पर सबसे बड़ी बात यह है गाइस, अगर आपने सिंपली टेंथ पास भी कर रखा है तो यहां पर देख सकते हैं एलिजिबल रखा गया है। टेंथ और आईटीआई कोर्स उसमें आपका रिलेवेंट होना चाहिए, यानी टेंथ पास करके आपका आईटीआई कोर्स रिलेवेंट ट्रेड में आपका होना चाहिए, तभी जो है वो आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की मैं बात करूं तो मिनिमम आपका इसमें 15 साल से लेकर 24 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बेस एज आपका 1 जुलाई 2020 को यहाँ पर जो है वो रखा गया। अदरवाइज रिलैक्सेशन भी मिलेगी एस टी एस सी वालों को 5 इयर्स और ओबीसी वालों को 3 इयर्स का। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो आपको 10 ईयर का आपको रिलैक्सेशन जो है वो मिलने वाला है। और यहाँ पे अपने डीओबी यानी कि डेट ऑफ बर्थ आप इससे पहले हैं तो इस तरह के आप देख लेते हैं कि किसको किसको यहाँ पर जो है छूट जो है वो मिलने वाली है। ट्रेनिंग पीरियड की मैं बात करूँ तो एक साल मिनिमम रहेगी, एक साल में आपका जो अप्रेंटिसशिप आपका क्लियर हो जाएगा और आपको सर्टिफिकेट यहाँ पर दे दिया जाएगा। चलिए बात करें क्राइटेरिया ऑफ सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सबसे पहले गाइस यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन होने जा रहा है, सबसे बड़ी अपडेट है कि मेरिट बेस पे सिलेक्शन होगा, यानी कि कोई भी आपका एग्जाम्स नहीं होगा। बिल्कुल यहाँ पर जितने भी टेंथ और आईटीआई के मार्क्स हैं उसी पे आपको डिक्लेयर करके कटअप तैयार किया जाता है और उसी के हिसाब से आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। तो काफ़ी ईजी प्रोसेस है, जितने भी कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल हैं एक बार ज़रूर अप्लाई करें।
नेक्स्ट है कि यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी भी नहीं लगने वाला है, क्योंकि अप्रेंटिसशिप पोर्टल से आप अप्लाई कीजिएगा तो कोई भी एप्लीकेशन फ़ी आपको पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ है। और फॉर्म फिल करके कोई भी यहाँ पे हार्ड कॉपी जो है, कई सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर हम जैसे अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे फॉर्म फिल करेंगे तो उसका जो प्रिंट आउट होगा उसको निकाल के हमको सेंड करना पड़ेगा क्या? जी नहीं गाइस, यहाँ पर लिखा गया आप देख सकते हैं, no physical copy of the application is required to be send to this office, यानी कि कोई भी ऐसी आपको कागजात यहाँ पर या फिर डॉक्यूमेंट्स एप्लीकेशन सबमिट करने की ऑफिशियल ज़रूरत जो है वो नहीं है। क्या क्या आपको यहाँ पर लगने वाला है सर्टिफिकेट में आप यहाँ पर चेक कर लीजिएगा, अदरवाइज जितने भी ज़रूर आपको डाटा यहाँ पर नजर आ रहे हैं। और कोई भी क्वारी हो तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर जो आपका है फ़ोन नंबर भी आपका दिया गया है ऑफिस का, जो कि लैंडलाइन नंबर है। चलिए हम सबसे पहले आप देख लेते हैं, ये रहा आपका जनरल क्राइटेरिया, आप होपफुली आपको पता ही होगा। अदरवाइज ज़्यादा आपको यहाँ पर कैटेगरी वाइज अपनी टेबल एक बार जरूर देख लीजिएगा कि आपकी S T S C O B C wise यहाँ पर कितनी वैकेंसीज निकाली गई है। इसके लिए आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। चलिए सबसे पहले हम फॉर्म फिल करके आपको दिखा देते हैं। तो गाइज ये ऑफिशियल वेबसाइट है apprenticeship India dot O R G का, जी हाँ, और इसी पे आपको रजिस्टर करना है। मैं सबसे पहले बता दूं आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना, इसकी एक सेपरेट वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर चुका है। कभी भी जब इसका न्यू पोर्टल लॉन्च किया गया था, आप सबको पता है कि अप्रेंटिसशिप पोर्टल का ओल्ड पोर्टल था, जिसको यहाँ पर जो रिफ्रेश करके एक न्यू पोर्टल लॉन्च किया गया है। और ये न्यू पोर्टल ही आप इसे देख सकते हैं। और इस पर जितने भी कैंडिडेट चाहे ओल्ड पे आप किए हों या भी ना किए हों, लेकिन इस पर रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। इसी के द्वारा ही आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा अप्रेंटिसशिप का, उसके बाद यही प्रोसेस आपका सब में लागू होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्टर करना पड़ेगा, जो कि इसकी वीडियो डिटेल्स वाली आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी गाइस, ध्यान रखिएगा। और कई सारे स्टेप बाय स्टेप उसमें मैंने समझाया है अप्रेंटिसशिप के बारे में, तो वहाँ से जो है डिस्क्रिप्शन में वीडियो जाकर देख लीजिएगा और वहीं से आप अप्लाई कीजिएगा रजिस्ट्रेशन के लिए। उसके बाद आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन के बाद आपको मैं दिखाता हूँ। वहाँ पे रजिस्ट्रेशन कीजिएगा तो अप्रेंटिसशिप आपको नंबर मिल जाएगा। उसके बाद फिर से आपको पोर्टल पे आना है। पोर्टल पर आने के बाद यहाँ पे लॉगिन बटन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको लॉगिन करना है, जो कि आपका ईमेल आईडी जो आपने रजिस्ट्रेशन किया उस ईमेल आईडी को आपको यहाँ पे एंटर कीजिएगा और पासवर्ड आपने जो क्रिएट किया था वो पासवर्ड आपको एंटर करना है और एक्सेप्ट करना है यहाँ पे डिक्लेरेशन को और यहाँ से लॉगिन कर देना आपको। लॉगिन करने के बाद जो आपका प्रोफाइल है उस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपका डैशबोर्ड टोटली ओपन हो जाएगा। यहाँ से अपना प्रोफाइल भी आप चेक कर सकते हैं कि आपका प्रोफाइल और दिन प्रतिदिन रहेगा गाइस, कम से कम इसको अपडेटेड करते रहिएगा, आप ध्यान रहे। अगर आप अभी रजिस्ट्रेशन किया तो ठीक है, आप अदरवाइज जो भी रहेगा मंथली में जैसे आपकी क्रिएशन है, कोई अदर डॉक्यूमेंट्स आपके पास रिलेवेंट आ गया है तो उसको एडिट करते रहिएगा, आपके लिए काफ़ी जो बेनिफिशियल जो है वो होने वाला है। टोटली आप इसको देख सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं हमेशा के लिए। ये नहीं कि एक बार सबमिट कर दिए तो दोबारा हम एडिट इसको नहीं कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। ये आपका सेपरेट प्रोफाइल, एक काम ऐसा आप समझिए कि ये मेरा सेपरेट एक तरह का वेबसाइट है छोटा, जो कि मैं खुद यहाँ पे डेवलप कर सकता हूँ और यहाँ पर आपका ही लेवल के अनुसार ही अप्रेंटिसशिप का जो है वो अपॉर्चुनिटीज़ आते ही रहेंगे। चलिए फाइनली मैं यहाँ पे ओपन करके आपको बताता हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है। जो थ्री डॉट क्लियर दिख रहा है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटीज़ आपको जो शो कर रहा है इस पर क्लिक कर लीजिएगा गाइज आप। और यहाँ पे आपको सर्च करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं आपको ज़रा दिखा देता हूँ क्योंकि बिना सर्च, और अगर आप पीसी से फिल कर रहे हैं गाइज यानी कंप्यूटर से, तो यहाँ पे ऊपर में आपको अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे शो करेगा, इसको सिंपली ओपन कर लीजिएगा। और जस्ट यहाँ पर जो आपको सर्च लोकेशन यहाँ आपको जो दिखाई दे रहा है इसमें आपको जो है वो बिलासपुर लिखना है, याद रखिएगा। आप देख सकते हैं जो जो मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ बिल्कुल उसी तरह से आपको यहाँ पर देख सकते हैं, तो बिलासपुर आ जाएगा आप। और यहाँ पे बिलासपुर सर्च करने के बाद नीचे आपको दिखाई दे रहा है सर्च बाय एस्टैब्लिशमेंट नेम, इस पर लिखिएगा साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे, या फिर आप इसे सिंपली जो है SECR भी कर सकते हो। यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे एप्लीकेशन यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं कई सारे, और यहाँ पे शो भी कर जाएगा कितने अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है। देख सकते हैं 43 आपके लिए अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर जो अवेलेबल है। तो देख सकते हैं साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे पूर्व पहले ही आपको ऑप्शन में मिल गया है यहाँ पर। और यहाँ पे क्या क्या रहने वाला है, कितना दिन तक आप इसको टोटली देख सकते हैं। फिर आपका साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे भी आपको मिल जाएगी। तो नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिख जाएगा इलेक्ट्रिशियन के लिए south east central railway. Simply यहाँ पर इसको व्यू कर लीजिएगा। आपके ट्रेड, आप जो भी ट्रेड से बिलोंग करते हैं उसी ट्रेड पे आपको सिंपली क्लिक भी करना है, और अदरवाइज आपका जो प्रोफाइल बना हुआ उसी ट्रेड के अनुसार बना है तो वही शो करेगा, आपके लिए ही शो करेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ट्रेड एलिजिबल है इलेक्ट्रिशियन है, नंबर ऑफ ओपनिंग वैकेंसी 50 है, स्टाइपेंड आपको 7000 से लेकर 10000 के बीच में आपको मिलने वाली है, बेनिफिशियल भी रहेगी। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या क्या आपको वर्किंग डेज कितना रहेगा टोटली आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अप्लाई करने के लिए टोटली डिटेल्स आप एक बार चेक भी कर सकते हो। और ऊपर में आना है, ऊपर आने के बाद आप देख सकते हैं सिंपली आपको बताया जाएगा अप्लाई फॉर दिस अपॉर्चुनिटीज़, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे ऐड लोकेशन भी आएगा कि यहाँ पे कहाँ से आप अप्लाई करना चाहते हैं किसके लिए, तो इसको ओके कर दीजिएगा। ओके करने के बाद आप देख सकते हैं गाइस सिंपली यहाँ पर अप्लाइड सक्सेसफुली आपको बता दिया गया है ग्रीन कलर का। तो फाइनली आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो चुका है। बस इतना सा ही प्रोसेस है, सबसे बड़ा प्रोसेस होता है अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करना। और वो आप आराम से इसको वीडियो को देखकर नीचे डिस्क्रिप्शन आप चेक कर लीजिएगा। बस यही प्रोसेस है अप्लाई ऑनलाइन के लिए, उसके बाद कोई भी अगला स्टेप नहीं है, याद रखिएगा। और ना ही इसको प्रिंट आउट निकाल के कहीं पर सेंड करना है, आपका एप्लीकेशन सबमिट हो चुका है। तो होपफुली गाइस ये वीडियो आपके लिए यूजफुल लगा होगा। लाइक करें इसे, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा इसी तरह गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट पाने के लिए। फिलहाल मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।